आज हम लोग पढ़ें के टाइम देखें I have this watch है ना इसमें अभी टाइम क्या हो रहा है थ्री ओक्लॉक थ्री ओक्लॉक क्यों हो रहा है जिसे हमें पता है इसमें पता है अब देखें यह जो लॉंग हैं यह हमेशे इसे जल्जली रोटेट करता है पूरी watch में रोटेशन होता है इसका अब जब यह अगर यहां पर है long that means same time हुआ है कितना हुआ है थ्री ओक्लॉक क्या time हुआ है हां से यह आतर five minutes then five minutes five minutes five minutes five minutes five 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 and five अगे देखें कितने five से one two three four five six seven eight nine ten eleven twelve है ना अब अगर हम लोग देखें यहां से यहां से यहां पूरा रोटेशन करने के लिए कितने minutes चाहिए 60 minute अब जब यह long hand यहां से यहां तक रोटेशन के वापस 12 से 12 पर आता है तब यह वाला जो short hand यह 3 से 4 पर आएगा मतलब यह एक number से दूसरे number पर जाएगा that means one hour हो जाएगा 60 minutes equals to one hour सिक्स्टी मिनिट इक्वल्स टू वाला सिस्टम अब जैसे हमने प्रीविएस क्लास में पढ़ा है यहां से यहां तब जब लॉंग हीड आता है तो यह क्या होता है हाफ पास्ट हाफ पास्ट कितना होता है 30 minutes past जम होता है that means half past अब अगर 15 minutes past हो जाता है पिल से हम लोग क्या बोलते हैं अगर यहां पर आगे पर 15 minutes हो गए और यह हो गया अगर यह वाला जो हमारा minute है यह भी यह यहां पर आगया तो यह time हो गया quarter past three that means three बजके 15 minutes हो चुके है इसको हम बोलेंगे three 15 है ना अब ओर 15 minutes हो गए यह वाला जो hand है वो यहां क्या six पे क्या हो गया half past अब कितना नहीं है half past three अब यही वाला जो हम लोग का long hand है यह again 15 minutes ओर आगे पर गया तो क्या होगा यह वाला हमारा short hand है ना यह हलका size नहीं हो जाएगा अब क्या time हो इसमें अब हुआ है quarter two four that means four बजके में quarter that means 15 minutes की बेर अब इसको हम digital form लेके हैं तो क्या लेंगे three forty five यहां पर हो गए thirty minutes thirty five forty and यहां पर हो गए forty five minutes यह हो गया then again यह जो यहां पर आ जाएगा और हमारों के 15 minutes हो जाएगे तो यह time क्या होगा four o clock जो भी time होगा वो बोलेगे o clock done यह होके हमारा time duration अब अगर हम इसको digital form में लिखते हैं one by one तो हम लोग कैसे लिखेंगे अब यह देखें यह time हो रहा है four o clock तो कैसे लिखेंगे यह होगे हमारा digital form में four o clock है ना अब यह जो हमारा minute है यह कहा जाता है one तो क्या होगे आप four zero five four five then अगर यह यहां से अब इधर आता है ten way four ten then four fifteen quarter past four को हम लोग क्या बोलेंगे four fifty then isa ही यहां पे four twenty four twenty five four thirty four thirty five four forty four forty five four fifty four fifty five then यहां पे system is complete हो जाएंगे है ना तो इसको हम लिखेंगे next number जो भी आएगा four o clock या five o clock अभी हमको भी लिखेते है four o clock ठीक है four से लेके यहां पे five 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 का पूरा timing हम लोग का cover हो जाता है यह हो गया हमारा digital form आप जैसे हमको बता है कि हर एक number के बीच में five minute का gap होता है ठीक है five five minute का यह सब में अलतर होता है यहां से यहां तक अगर रोटेट करेगा तो five minute अब मैं आपको यह बता है यह सबसे फास देखे एक छोटा सा हैंड होता है इसमें उसको बते हैं जो हमेशा continue यू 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 एस चलता रहता है रोटेट करता रहता है वो होता है second hand ठीक है second का काटा भी बोलते हैं उसे ठीक है अब सबसे इस स्पीड से इसे वाला चलता है है ना तो आपको पता है जब यह हल्का सधर यहाल जाता है तो इनके बीच में कितने minutes का उंतर होता है 60 minutes का सबसे small जो इसका unit होता है होता है second ठीकी रून second जब 1 minute होता है रोटेट में कितने seconds होता है तक को बलता है 60 seconds, वन निट के अंदर यह सबसे smallest होता है, जो सबसे fast चलता है, वो 60 times पूरा यहां से यहां तक rotate करता है, तब यह वाला जो हमारा long hand होता है, यह सिर्फ यहां चलता है, यहां से यहां तक 4 notes बने हुए होते हैं कई सारी watch में, तो जभी इससे एक मिनिट होता है थोड़ा से ऐसे गुमता है, तब तक यह वाला जो पूरा hand होता है, यह फूरा एक बार rotation हो जाता है, 16 seconds का 1 minute होता है, अब देखे, 1 hour, जो होता है, वो कितने minutes का होता है, वो भी 60 minute का होता है, मैं आपको बताया था, यहां से यहां तक यह बड़ा वाला hand है आपारा, यहां स यहां पूरा rotate करेगा, तब यहां से यहां तक आता है, तब एक घंटा होता है, 1 hour होता है, है ना, तो 60 seconds equal to 1 minute and 60 minutes equal to 1 hour, ठीके, यह हो गया हमारा time, अब हम लोग सिखेंगे calendar, अब जिसे हम लोग time देखना सीखते हैं, हाँ ना, तो इससे हमें पता है, 60-60 minutes का सब जगा days होता है, यह से ही 1 week, 1 week पर कितने days होते हैं, 7 days होते हैं, ठीके, अब 1 day, 1 day में कितने hours होते हैं, 24 hours होते हैं, 1 day के अंदर, ठीके, अब 24 hours जो मैंने आपको पता है, watch में, 12 से लेके 12 तक, है ना, अब इसने एक चीज़ और बता रहे हों मैं आपको, जब हम लोग 12 से लेके 12 तक वापस पढ़ते हैं, तो इसमें क्या होता है, सब सब जैसे की 12 o'clock, अब आपको बताते हूं में, इंटरनेशनल फॉर्म और इंडियन फॉर्म क्या होता है, इंटरनेशनल फॉर्म जो होता है, उसमें हम लोग जब भी टाइम देखते हैं, तो रात की 12 बता से दिन चेंज होता है, जिसे आज जो भी देख है, रात की 12 o'clock से जो टाइम हो आए, वो आज रात में जब 12 o'clock होंगे, तो ये डेख चेंज हो जाएगा, बट इंडिन फॉर्म की जया से जाता है, आज morning 600 o'clock से देख हो आता है, ठीक है, देख जो होती है, वो आज morning 600 o'clock से, कल सूबर नोग 6 o'clock तक रहती है, लेकिस इंडरनेशन फॉर्म में इसा नहीं होता है, उसमें क्या होता है, रात की जो 12 बस्ती है, है ना ट्ट्रोंग हो यहने की सूबे की बारा बचती है, उस टाइंग तक यहां पर होता है, A. Jen. अब, A. M का फूर्ड फॉर्म क्या हता है? Early morning, है ना यहां से यहां तक early morning मझती है 측.e early morning मतलब, रात की बारा बजह से लेखे दिन के बारा बजह से साइन में और क्या टैम होगा, A. M अब इसमें 1 am, 2 am, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12 जो भी टाइम रहेगा वो एम रहेगा जिसे अभी अगर morning है और अगर 10 बज रहे तो time के अगर 10 o clock या फिर 10 a.m है ना early morning है इसलिए 10 a.m ये आज का time रहेगा बड़ आप देखे 12 o clock अकर दिन का बज जाता है तो इसे बोलते हैं जिसे राट की बादर बनेगा जिए टाइम होगा जीरो-जीरो-जीरो 12 o clock पे राज की बादर बनेगा और दिन के 12 बजी क्या होगा 12 o clock यह सा लिखा जाएगा और इसे हम जब किसी को विश्च करते हैं इस वक्त हम क्या बोलते है गुट नूद ये जो time होता है वोता है नूद है ना अब इसके बाद में 5 निट हो गए 12 जाएगा हमारा afternoon time अब यह ना सही हाल तक जब noon से आगे वापस घड़ी बड़ी हमारी वाच जब 1 o clock पे 2 o clock पे 3 o clock पे जाएगी तो यह सारा time हो जाएगा p.m. that means prime morning यह हो जाएगा time prime morning और इस वाले time में हम लोग क्या लिखेंगे जैसे केदर 4 बज गए है तो 4 p.m. यह यहाँ पाए है तो 1 p.m. यह यहाँ का time रोड़ेगा ठीक है यह हो गया a.m. और p.m. आप हमेशे याद रहना a.m. that means early morning p.m. means prime morning early morning जो होती है वो रात की बारा बजए that means 0 hours से लेके 12 o'clock तक होती है और जो prime morning होती है वो 12 o'clock से अगें 0 hour तक होती है अब मैं फिर से revise करते हूँ वन विग में 7 days होते है then one day में 24 hours होते है then one year में 364 day होता है अब देखें सॉरी 65 day होते है 65 day जो होते है यह exact नहीं होता है क्या होता है 65 days and one by four यह exact time होता है one year का अब हम सबको पता है कि जो February होते है ना वो 28 यह 29 days के होती है आपको पता है हर four year के बाद में जो February आती है वो 29 यह जाती है every four years में क्यों ऐसा होता है क्योंकि यह जो 360 days plus one quarter day जो होता है अगर यह quarter quarter मिलके one day पूरा कर लेते है four years में तब four years में होता है यह 366 days से one year बनता है every four year में क्योंकि जो हमारी earth है उसको rotation में कितना टाइम लगता है पूरा 365 days and one quarter day है ना तो यह quarter quarter four year में one day बन जाता है तब हर four years के बाद में जो February होती है वो 366 days की होती है है ना इसलिए हर four years के बाद में जो वो 29 days की होती है बाकी February 28 days की होती है ठीक है यह हो गया हमारा एक day का और calendar का small thing अब हम लोग date के श्त mention करते हैं आप suppose कि है कि मैंने यह यहाँ पर date लेकिए आप देखे यह जो date का formation है इसका क्या है यह जो मैंने लिखा गए यह लिखा है डीडी m m y y y y y d d means क्या होता है date two digits में date आती है 30 to 31 days का every month होता है तो यह सिर्फ two digits में हम लिट हो जाती है इसलिए यहाँ पर two time d d लिखा है है ना यह हो गए देख then mm mm होता है month यह भी two digit वाल पर इसलिए यहाँ पर two times mm लिखा होता है then y y y y y y यह होता है year अब year हम लोग four digit में लिखते है इसलिए यहाँ पर four time y लिखा है आप देखे यहाँ आशकी देखे 10 यह हो गए आशकी देख two यह हो गया month then year 2021 आप two months के उनसा हो गया month February ठीक है यह हो गया है digital form numeric form भी से बोलते हैं आप हम लोग इसको written form में लिखते हैं जैसे के हम लोग words में लिखते हैं इसको हम लोग कैसे लिखेंगे इस ही देख को सबसे first मैं आपको example के लिए यह देखे फेलती हूँ आप देखिए जब हम लोग इसको word में लिखेंगे तो सबसे पहले हम लिखेंगे month month क्या है second that means February February 10 किसकी February है 10 February 10 आप लाने की हाँ पे comma now year 2021 एसे हम लोग date लिखेंगे आगर हम लोग को retrofit date लिखना है तो हम लोग कैसे लिखेंगे 26,01,20,21 यह हमने इसी पॉम में जो date का numerical पॉम है वो में लिखा कौन सा पॉम है यह mm sorry d d mm y y अब इसी को हम लोग अगर word में लिखेंगे तो हम लोग कैसे लिखेंगे यह mm यहां जाएगा d d यहां जाएगा और यह x कैसे लिखेंगे अब इसे लिखेंगे January 26,20,25 ओके आप हम लोग को हमेशा देट इसी formation में लिखनी है जब भी हमको इस form फिल लब करते हैं तो वहाँ आप इसा लिखा होता है यह से बहुत सारे blocks बने होते है और इसमें आप लिखाता है d d then mm then y y y y y ऐसा लिखा होता है अब हम लोग d d d में क्या करेंगे आज की देट लिखेंगी यह 2 d जित हो गया mm अब क्या लिखेंगे के month यह month हो गया अब यहाँ आप y y y y y y y y यह हमने किसी की भी form को fill up करते वक्त इस चीज को ध्यान रखना है और यहसे ही हमें date mention करने that's all for today have a nice day namaste